हेलो बच्चों, आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं वो बता दिया जाए। हम लोग पिछले क्लास में आयनिक मिसेल या एसोसिएटेड कोलॉइड का फॉर्मेशन कैसा होता, कैसे होता है उसका मैकेनिज्म समझे थे। अब उसके बाद सोप के क्लीनिंग एक्शन को हम लोग समझने जा रहे हैं। सोप के क्लीनिंग एक्शन को समझने के बाद कोलॉइड का प्रिपरेशन कैसे होता है उस पार्ट पर आएंगे। कोलॉइड के कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज को हम लोग समझेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप्स। कि हम लोग ये तो जानते हैं कि कपड़ों में जो दाग धब्बा लगा हुआ है तो हम लोग समझते हैं सोप के क्लीनिंग एक्शन को। ध्यान दीजिए, पहले समझना है उसके बाद हम लोग लिखेंगे। ये कपड़े का एक टुकड़ा दिखाया गया, ये हम लोग का क्लॉथ दिखाया गया है। अभी क्लॉथ बिल्कुल फ्रेश है। इसी पर बोला जाए कि ये जो क्लॉथ का एक टुकड़ा दिखाया गया है इसी पर दाग धब्बा जमा हो गया है। तो अब हम लोग दिखा रहे हैं ये क्लॉथ का टुकड़ा था और इसी पर बोले कि ऑयल का ड्रॉपलेट या ग्रीस ये सब का ड्रॉपलेट प्रेजेंट है। ऐसे थोड़ा बड़ा दिखा दीजिए। तो ये हो गया क्लॉथ और ये हम लोग का हो गया क्या, ग्रीस, ये हम लोग का हो गया ग्रीस। तो ध्यान में रखें, ये क्लॉथ का एक टुकड़ा दिखाया गया, इसी पर दाग धब्बा हम लोग का जमा हो गया था, तो ऑयल ड्रॉपलेट या ग्रीस का दाग धब्बा जो है इस पर जमा हो गया है। अब यहाँ पर क्लीनिंग एक्शन कैसे होता है, तो सोप या डिटर्जेंट में दो पार्ट है। एक हम लोग का हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है, मतलब वो हम लोग का हाइड्रोफोबिक पार्ट है, और दूसरा हम लोग का C double O minus group था, पोलर ग्रुप था। तो यहाँ पर हम लोग का सोप या डिटर्जेंट में दो पार्ट है, एक हम लोग का पोलर और दूसरा नॉन पोलर। तो यहाँ पर एस्टरेट आयन के अरेंजमेंट को मैं दिखा रहा हूँ। एस्टरेट आयन का अरेंजमेंट, ये क्लॉथ दिखाया गया, ये उसके ऊपर में हम लोग का ऑयल का ड्रॉपलेट है, ये दिखा दिया गया। अब जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है वो हम लोग का ऑयल ड्रॉपलेट के अंदर में चला जाता है, ये अंदर में चला जाता है हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट, और ये पोलर ग्रुप बाहर में रहता है। अब ध्यान दीजिए, एस्टरेट आयन का अरेंजमेंट ग्रीस में कैसे हो गया, तो जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है वो अंदर की ओर चला गया है, अंदर की ओर चला गया, और पोलर वाला पार्ट किधर है, बाहर की ओर है। और ये एक ऐसे कंटेनर में दिखा दूं, ये चारों तरफ वाटर है, चारों तरफ वाटर, तो समझिए अब, ठीक है ना।
चारों तरफ हम लोग वाटर देख रहे हैं, तो ओरिएंटेशन तो बिल्कुल वैसे ही होगा। जो पोलर ग्रुप होगा उसका ओरिएंटेशन वाटर की ओर होगा, और जो नॉन पोलर है हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट वो वाटर से दूर, तो वो ग्रीस के अंदर चला गया। अब ये जो पोलर ग्रुप है, ये पोलर ग्रुप ये वाटर के साथ क्या कर सकते हैं, ये इंटरैक्ट कर सकते हैं। तो इन पोलर ग्रुप का वाटर के साथ जब इंटरैक्शन होता है तो ये जब पुल किए जाते हैं वाटर के साथ इनका इंटरेक्शन, ध्यान दीजिए मेरे फिगर पर, ये फिंगर पर ध्यान दीजिए, ये जो पोलर ग्रुप है इसका वाटर के साथ जब इंटरेक्शन होता है तो ये पुल किए जाएंगे, और जब ये पुल किए जाते हैं तो साथ-साथ में दाग धब्बे भी लेते हुए क्या होते हैं, निकल जाते हैं। तो प्रोसेस को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, प्रोसेस को समझिए। ये क्लॉथ का कपड़े का एक टुकड़ा दिखाया गया, इसी पर हम लोग का ग्रीस ऑयल का ड्रॉपलेट क्या हो गया है, जमा हो गया है। अब ग्रीस या ऑयल के ड्रॉपलेट में स्ट्रेट आयन का अरेंजमेंट कैसे होता है, तो कॉन्सेप्ट वही है। पोलर का ओरिएंटेशन पोलर की ओर रहेगा, नॉन पोलर का ओरिएंटेशन नॉन पोलर की ओर रहेगा, या दूसरे तरीके से नॉन पोलर और पोलर एक दूसरे से दूर होना चाहेंगे। तो जो हम लोग का हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है उसका ओरिएंटेशन किधर की ओर हो जाता है, तो बल्क में चला जाता है वायल के या ग्रीस के अंदर में। और जो C double O minus group है, पोलर वाला जो पार्ट है उसका ओरिएंटेशन वाटर की ओर हो जाता है, वाटर की ओर। अब ये जो पोलर वाला पार्ट है ये वाटर के साथ इंटरैक्ट कर सकता है, तो वाटर के साथ जब इसका इंटरैक्शन होगा तो ये पुल किया जाता है, और जब ये पुल होगा तो दाग धब्बे को लेते हुए यहां से कपड़े से क्या होता है, वो निकल जाता है। चलिए अभी हम लोग जो समझे थे वही सारा फिगर यहाँ पर दिखाया गया है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ इस फिगर को देखकर। ये ग्रीस दिखा दिया गया है क्लॉथ पर, और ग्रीस में, ठीक है ना, ग्रीस ड्रॉपलेट में, ग्रीस ड्रॉपलेट के सराउंडिंग में ये स्ट्रेट आयन का क्या है, अरेंजमेंट है। अब यहाँ पर ध्यान में रखना है हम लोगों को, पोलर का ओरिएंटेशन पोलर की ओर होगा, नॉन पोलर का ओरिएंटेशन नॉन पोलर की ओर होगा। तो इसके सराउंडिंग में चारों तरफ वाटर के पार्टिकल्स है, चारों तरफ वाटर मॉलिक्यूल है, तो पोलर वाला का arrangement C double O minus group का किधर की ओर हो जाता है, वाटर की ओर हो जाता है। और चूंकि पोलर पार्ट वाटर के साथ इंटरैक्ट कर सकता है, तो ये पोलर वाला पार्ट वाटर के साथ इंटरैक्ट कर सकता है, तो ये पुल कर लिया जाता है। और जब ये पुल कर लिया जाता है तो उसी के साथ साथ ये ग्रीस या ऑयल का ड्रॉपलेट भी क्या हो जाता है, बाहर निकल जाता है। पढ़िए, The cleaning action of soap is due to the fact, वो फैक्ट कौन सा है, तो is due to the fact that soap molecules form micelle around the oil droplet. तो यहाँ पर देखिए soap molecule form micelle around the oil droplet in such a way that hydrophobic part of the stearate ion is in oil droplet. तो ये जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है, ये वाला हाइड्रोकार्बन चेन, वो ऑयल ड्रॉपलेट के अंदर में है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, The cleaning action of soap is due to the fact that soap molecules form micelle around the oil droplet. B वाले फिगर पर ध्यान दीजिएगा। In such a way that hydrophobic part of the stearate ion is in oil droplet. तो ये हाइड्रोफोबिक पार्ट कहाँ है, ऑयल ड्रॉपलेट के अंदर में है, is in the oil droplet. And the hydrophilic part, ये हाइड्रोफिलिक पार्ट जो है projects out of the grease droplet. तो हाइड्रोफिलिक पार्ट, ये वाला part C double O minus group, वो ग्रीस ड्रॉपलेट से क्या है, बाहर है। अब नेक्स्ट पढ़िए, since polar group can interact with water, तो ये जो C double O minus group है, ये C double O minus group, ये C double O minus group can interact with water. The oil droplet is now pulled in water and removed from the dirty surface. चलिए उतारिए आप लोग।